तुलसी के पोदों को जादा खात देने की गलती बिल्कुल न करें दो-तीन महीने में एक बार गोबर की खात या वर्मी कमपोस्ट और एक चमच चाय की बत्ती एक प्लांट में अगर आप डालते रहेंगे तो बहुत अच्छे से प्लांट चलेगा प्लांट को हेल्दी घना बनाने के लिए बस छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है जो मैं आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ नमस्कार दोस्तो गार्डिन प्लाज्यस चैनल पर आप सभी का स्वागत है बीज से उगाई हुए तुलसी के ये चोटे-चोटे से प्लांट जिनने में बहुत सारे घरों में लगाना चाहती हूँ आज मैं इनकी रिपोर्टिंग करने वाली हूँ तुलसी के छोटे से पौधों की कैसे reporting करनी है, कैसे घना वनाना है और कैसे इनकी care करनी है ये सारी चीजे आज की वीडियो में बताने वाले हूँ गर्मियों में अगर आपके तुलसी की पौधे खराग हो चुके हैं तो इस समय बीच से आप ठेर सारी पौधे होगा सकते हैं तुलसी की बीच बोने के लिए या प्लांट लगाने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है जो मिट्टी आप यूज कर रहे हैं उसमें 20% रेद और 20% गूबर की पुरानी खाद जरूर मिला लें या आपके पास पुराने कंडे रखे हुए हैं तो इन्हें भी तोड़कर आप दो दिन पहले मिट्टी में मिला कर रख दें इसके अलाबाद थोड़ी सी नीम खली या नीम की सूकी हुई पत्तियां एक चमच हल्दी पाउडर या एक चमच फंगी साइड जरूर मिला लें चुकि इसके सीड्स बहुत छोटे होते हैं तो मिट्टी की बतली से लेयर उपर से डालना है और इस तरह की से उंगली से बीच को दबाता है तो जर्मेशन बहुत चल्दी होगा ये देखिए ये दस पारा दिन पहले बोए हुए बीच का रिजल्ट है और ये जो पौदे हैं इसके बीच मैंने माई लाश्ट में बोए थे अभी बारिस की बज़े से इसमें पानी थोड़ा ज़ादा हो गया है लेकिन मिट्टी अच्छी है तो ये अभी तुरंत निकल जाएगा और ये जो पौदे हैं इनको मैंने अपने इस प्लांट के मैचोर सीट से मार्च में उगाया था इतना बड़ा होने में इन्हें लगबक 2-3 महिने का समय लगा है अभी तक मैंने इनको रिपोर्ट नहीं किया है क्योंकि मैं वेट कर रही थी इनके घना होने का और सीधे इस्टिक की तरह लंबे होते जाते हैं पौधों को घना बनाने के लिए हमें इनकी पिंचिंग करते रहना है लेकिन पिंचिंग कौन सी स्टेच से सुरू करना है यानि प्लांट कितना बड़ा होने के बाद हमें इसकी पिंचिंग सुरू करनी है पिंचिंग में हम ओ प्लांट से 6 इंच के होते हैं हमें पिंचिंग का काम सुरू कर देना है और तक तक रिपोर्ट नहीं करना है जब तक इसमें दुबारा से नई ब्रांचिस नहीं आ जाती हैं फिर आप देखेंगे प्लांट कितने ज़्यादा घने और हेल्दी हो जाते हैं चलिए अब दिखा इन पौधों की रिपोर्टिंग करसी करनी है ताकि किसी भी सीजन में ये प्लांट खराब नहीं मिट्टी मैंने दो दिन पहले ही बना के रख दी थी थोड़ी सी नीम की पत्यां और ले ले लेती हूं मेरे यहां 3-4 दिन से रोज बारिस हो रही है तो मिट्टी अभी तक न आप ही खतम हो जाएंगे चुकि गंबली पुराने थे तो मैंने ये थोड़ा सा फंगे साइट गंबली में 4 तरफ से डाल दिया है होल को मिट्टी के इस टुकड़े से बंद कर देते हैं पौड का होल बंद नहो इसके लिए तली में हम एक पतली से लेयर डालेंगे रेत की प्लांट लगाने से पहले इन चोटी चोटी बातों को ध्यान में जरूर रखें गल्दिया हम यहीं से शुरू कर देते हैं इसलिए प्लांट जल्दी खराब हो जाते हैं अब इसके उपर डालेंगे हम ये तयार की हुई मिट्टी मिट्टी पौट में उपर तक नहीं भरन है हमेशा 2-3 इंच पौट को खाली रखेंगे पौद लगाने के लिए थोड़ा सा गड़ा कर लेते हैं चूकि प्लांट अभी छोटे हैं तो जड़ें भी बहुत सौप्ट हैं तो हम किसी पतले टूल या चमच को गहराई से डालते हुए पौदों को धीरे से निकालेंगे ताकि जड़े न तूटने पाएं इस तरह थोड़ी सी मिट्टी से इसे बाहर निकालके सीधा पौट में रख देंगे अब यहां पर आपको ध्यान रखता है मिट्टी को चारो तरब से इस तरीके से दबा देंगे ताकि जड़ें खुली न रहें इसी तरीके से हम बागी क प्लांट को भी लगा लेंगे और इसके बाद ये पौधे लगबग दो महिने के हो चुके हैं तो रूट्स इसमें देखी कितनी अच्छी बन चुकी है बस इसी एज पर आपको रिपॉर्ट करना है बहुत ज्यादा चोटे या बहुत ज्यादा बड़ी पौधों की हो जाएगी पौट थोड़ा बड़ा था तो मैंने एक ही पौट में तीन चार प्लांट लगा दिये हैं कुछ पौधे गिप्ट के लिए में छोटे छोटे पौली बैग और गिलास में लगा देती हूं ताकि ले जाने में आसानी हो मेरे आसपास जिसके पास तुल्ची का प्लांट नहीं है बोल ले सकता है इन चोटे चोटे पौधों को कीड़ों से बचाने के लिए थोड़ा सा हल्दी पावडर उपर से चिड़क देंगे अगर आपके हां बारिस नहीं हो रही है मिट्टी सूखी है तो आप हल्दी पावडर को पानी में घूल कर भी डाल सकते इस समय तुलसी की जो बड़े प्लांट है इन में बहुत ज़्यादा फूल आ रहे हैं मंजरी बन रही है तो प्लांट को हेल्दी बनाने के लिए और कीड़ों से बचाने के लिए इन मंजरी को हम फूल बनने से पहले ही तोड़ देंगे क्योंकि मंजरी के अंदर कीड़ों को छिपने की जगए मिल जाती है तो यह पर्मानेंट प्लांट पर बने रहते हैं जिससे प्लांट पहुत जल्दी खराब भी होने लगता है अगर आपको तुलसी की बीच चाहिए तो कुछ मंजरी को प्लांट की उपर तब तक छोड़ दें जब तक यह पूरी तरह से सूख न जाए क्योंकि जब आप अच्छे तरह से सूखी हुई मैच्चोर मंजरी को बोएंगे तभी अच्छा जर्मेशन होगा और नए प्लांट हेल्दी बनेंगे इस तरीके से आप त पॉर्णर को फ्रंदावन बना सकते हैं थेंक यू